Hi everyone, this is Robin Sharma और मैं आप सभी को welcome करता हूं हमारे इस एक और इम्पोर्टेंट सीरीज़ के अंदर। अभी से पहले यानी कि इसके साथ साथ मैंने आपको दो सीरीज़ अभी तक कराई हैं, जिसमें कि एक में मैंने आपको इंपॉर्टेंट Awards and Honors से रिलेटेड आपका कंटेंट कराया और एक में मैंने आपको इंपॉर्टेंट Schemes या फिर आपका कोई भी आपका अनाउंसमेंट होता है सरकार की तरफ से उनका जिक्र कराया। ये हमारी थर्ड सीरीज़ होगी जिसके अंदर डिस्कशन हमारा होगा आपके Appointments के ऊपर, ठीक है। तो आप देखते हैं कि आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि ये फलां फलां आपका मंत्रालय है या फिर ये आपका कोई इंस्टीट्यूशन है, इसका हेड किसको बनाया गया, इसका चीफ किसको बनाया गया, इसका वाइस चीफ किसको बनाया गया। उन सारे सवालों को मंथ वाइज हम अपनी इस सीरीज़ के अंदर शुरू करेंगे। वो जो पिछली वाली सीरीज़ थी उनके Playlist के लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलिए हम अपनी इस क्लास को शुरू करते हैं। आप मुझे अनअकैडमी पर भी अनअकैडमी की एसएससी कैटेगरी के अंदर जाकर सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर अगर आपको कोई भी डाउट या फिर कोई भी बातें करनी है तो इस यूज़र नेम पर जाकर आप मुझे अपना मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। ये मेरे Telegram का यूज़र नेम है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं अपनी वीडियोस के लिंक और पीडीएफ को लेकर। ये सारे लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलिए तो फिर क्लास को शुरू करते हैं। पहला सवाल है, who has been appointed as the new vice chief of the Indian Air Force, यानी कि January 2023 में भारतीय वायुसेना के नए वाइस चीफ के रूप में इन चार विकल्प में से किसकी नियुक्ति करी गई। ये न्यूज़ में क्यों था? ऑब्वियसली क्योंकि अपॉइंटमेंट हुई थी नए vice chief of Indian Air Force की, नाम है इनका एपी सिंह। तो सवाल का पहला उत्तर तो आपको चलो यही पता चल गया कि किसको अपॉइंट करा गया है। तो ये आपका सक्सीड कर रहे हैं, ये अगर आप याद रखें या फिर पूछ लिया जाए कि अभी आपको एयर मार्शल संदीप सिंह इस पोजीशन को होल्ड करते हुए नजर आ रहे थे, मैं आपका यहाँ पर लिख देता हूँ, ये आपके अभी रिटायर हो जाएंगे एंड then इसके बाद आपके एपी सिंह इसका पदभार संभालेंगे। फर्स्ट फरवरी से एक्चुअली में ये पदभार इनके द्वारा संभाला जाएगा। इसके अलावा और क्या चीज़ें, अगर मैं आपसे बात करूँ इंडियन एयरफोर्स की, इंडियन एयरफोर्स को लेकर आपसे पूछा जा सकता है कि इसकी स्थापना कब करी गई, तो 1932 के टाइम पीरियड में वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, वर्ल्ड वॉर टू के टाइम पर आपका जो यूनाइटेड किंगडम की रॉयल एयरफोर्स हुआ करती थी ना, उसको सपोर्ट करने के लिए इंडियन एयरफोर्स की स्थापना करी गई थी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। एक सवाल आपसे पूछा जा सक जाता रहता है कि बताइए कि who is the supreme commander of armed forces, ये आपने देखा होगा ना, supreme commander of armed forces करके ये सवाल बनता है। तो इसमें हमारे कौन आते हैं? इसमें आते हैं हमारे प्रेसिडेंट, ठीक है, सभी को पता होगा, देश के राष्ट्रपति सुप्रीम कमांडर होता है एयरफोर्स के। इसके बाद बस यही है। बाकी आपको पूछा जाए एयरफोर्स का हेडक्वार्टर्स कहाँ पर है, तो सभी को पता होगा कि ये आपका न्यू दिल्ली के अंदर है। आपसे अगर मोटो के बारे में पूछा जाएगा कि बताइए एयरफोर्स का मोटो क्या है, तो ये है आपका टच the sky विद ग्लोरी, ठीक है। तो ये कुछ संबंधित जानकारी थी फिलहाल के लिए करंट अफेयर की आपकी इस न्यूज़ के अंदर। एपी सिंह को आपने अपॉइंट होते हुए देखा नए vice chief of the Indian air force के रूप में। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है पैट्र पॉवेल 28 जनवरी 2023 को किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो देखो, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अगर किसी देश का कोई प्रेसिडेंट या फिर प्राइम मिनिस्टर बनता है तो वो आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे एसएससी के पेपर के लिए, क्योंकि ऐसे सवाल पहले भी पूछे गए हैं। पहली चीज़ तो नाम याद रखना है, पेट्र पेवल राष्ट्रपति बने कौन से देश के? तो देखो ये आपके पहले चेयरमैन भी रह चुके हैं। चेयरमैन किसके रह चुके हैं? ये चेयरमैन रह चुके हैं आपके नाटो के, ठीक है। तो नाटो क्या है? नाटो के बारे में मतलब एक्चुअली में नाटो की जो मिलिट्री कमेटी है उसके थे, यहाँ पर लिख देता हूँ, मिलिट्री कमेटी के चेयरमैन रह चुके हैं। नाटो का फुल फॉर्म सबको पता होना चाहिए, ये है आपका नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो इसकी मिलिट्री कमीशन के ये भाई साहब चेयरमैन रह चुके हैं। नाम क्या याद रखना है आपको इनका, आपका पैट्र पेवल। और कौन से देश के ये आपके प्रेसिडेंट बन गए हैं? ये है आपका चेक रिपब्लिक। तो ये एक चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी थी। चेक रिपब्लिक को लेकर अगर आपसे पूछा जाए कि इसकी कैपिटल क्या है, तो ये कैपिटल आप याद रख सकते हैं क्या है, पैराग्वे, ठीक है। Paraguay is the capital. Currency को लेकर मुझे लगता नहीं है सवाल बनेगा, फिर भी मैं यहाँ पर लिख देता हूँ शेज कोरुना, ठीक है, दिस इज द करेंसी, तो ये आप याद रखिएगा। बाकी अर्जेंटीना के बारे में सभी को पता होगा, इसकी कैपिटल क्या है, एसएससी पता नहीं कितनी बार पूछा जा चुका है एसएससी के अंदर, ये है आपका ब्यूनोस आयर्स, ठीक है। और पेरू की कैपिटल क्या है? पेरू की कैपिटल भी एसएससी पूछ चुका है, लीमा इसकी कैपिटल है। जमैका की कैपिटल क्या है? किंगस्टन है, Kingston is the capital of Jamaica. तो ये संबंधित जानकारी आपको याद रखनी थी। आपको पता चला कि चेक रिपब्लिक का एक नया प्रेसिडेंट बना है जिसका नाम क्या है आपका, पैत्र पावेल। अगले सवाल पर आइए। जनवरी 2023 में मध्य रेलवे के नए महाप्रबंधक यानी कि जनरल मैनेजर के रूप में किसने पदभार संभाला? सेंट्रल रेलवे जनवरी 2023। तो न्यूज़ में आपका इसलिए था कि एक व्यक्ति हैं, व्यक्ति का नाम है आपका Naresh Lalwani. He has been appointed as the general manager of the Central Railway, यानी कि मध्य रेलवे के महाप्रबंधक के रूप में इनको यहाँ पर पदभार दिया गया। तो मेरे ख्याल से यही है, और क्या जान सकते हैं इससे रिलेटेड, बस बहुत है, इतना बहुत है, याद रखिएगा, ये बनते रहते हैं ऐसे सवाल आपके। अगला सवाल ये आपसे पूछ रहे हैं, 21 जनवरी 2023 को नागरिक विमानन महानिदेशालय के अगले प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the next chief of the Directorate of General of Civil Aviation DGCA का 21 जनवरी 2023 को। तो पहली चीज़ चर्चा में कौन था? तो चर्चा में इसलिए था क्योंकि ये विक्रम देव भट्ट जो दत्त जो आपको यहाँ पर नज़र आ रहे हैं, इनको नए चीफ के रूप में डीजीसीए का नियुक्त किया गया है। तो ये आप याद रख सकते हैं। और क्या चीज़ें यहाँ पर याद रखोगे आप? हाँ, बस बहुत है, फालतू का और अननेसेसरी जानकारी नहीं लेने की ज़रूरत है। तो ये याद रखिएगा, विक्रम देव दत्त आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, अगला आइए, अगला से पूछा जा रहा है कि 7 फरवरी 2023 को जैसिंडा आर्डर्न ने किस देश के प्रधानमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया? <clears throat> आपने इसके बारे में बहुत बार रेगुलरली सुना होगा। जैसिंडा आर्डर्न इनका नाम है, काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड में रहते थे और न्यूजीलैंड के प्राइम मिनिस्टर पद से इन्होंने रिज़ाइन कर दिया था, ये आपको याद रखना है। और काफ़ी फेमस रही हैं ये, इन्होंने पहले भी कई सारे you know events के अंदर अपनी काफ़ी वाहवाही बटोरी है। न्यूजीलैंड को लेकर बात करें तो न्यूजीलैंड की कैपिटल आपको पता होना चाहिए, ये है आपकी वेलिंगटन। ठीक है, बड़ा ही सुंदर सा देश है ये। और अगर मैं पोलैंड की बात करूं, पोलैंड की कैपिटल क्या है? वॉरसॉ। ठीक है, जर्मनी की सबको पता होगा बर्लिन है। ठीक है, उसके बाद आपका ऑस्ट्रेलिया की भी सबको पता है, ऑस्ट्रेलिया की क्या है आपकी कैनबरा। ये भी आपका एसएससी में पूछा जा चुका है, इसको गलत करके आ जाता है, कोई सिडनी लगा देता है, कोई मेलबर्न लगा देता है। तो याद रखिएगा जेसिंडा अर्डर्न ने रिज़ाइन किया था, कहाँ की आपकी फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर थी? न्यूजीलैंड की। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, सोनिया गुजाजारा ने जनवरी 2022 में किस देश के स्वदेशी लोगों के नए मंत्रालय के पहले मंत्री के रूप में नियुक्त किया गया? नाम क्या है? सोनिया गुजाजारा, इनको अपॉइंट किया गया, ये पहली मिनिस्टर बनी है। न्यू मिनिस्ट्री जो कि आपकी बनाई गई है indigenous people of which country in January 2022। तो देखो इनका नाम आपको याद रखना है, ये है ब्राज़ील के प्रेसिडेंट। ब्राज़ील के प्रेसिडेंट का नाम क्या है वो यहाँ पर लिख देते हैं हम, लुइस है ना, लुइस लुइस करके कुछ है, अभी मुझे पूरा नाम याद नहीं है, लुइस है। तो इन्होंने यहाँ पर अनाउंस किया कि ये जो आपकी सोनिया है इनको अपॉइंट करा जाएगा, ये पहली मिनिस्टर होंगी, एक नई मिनिस्ट्री है इनकी, मिनिस्ट्री ऑफ इंडिजिनस पीपल। तो ये ब्राज़ील के अंदर इनका नियुक्ति हुआ। बाकी इंडोनेशिया की कैपिटल सभी को पता होगा क्या है, जकार्ता है। जापान की कैपिटल सबको पता होगा, टोक्यो है। ब्राज़ील की कैपिटल के बारे में सभी को पता होगा, पता है किसी को? ब्राज़ीला। और आपसे मलेशिया की कैपिटल के बारे में पता होगा, ये है आपका कुआलालंपुर। ठीक है, तो मेरे ख्याल से इतना बहुत था, बाकी इनके बारे में याद रख लीजिएगा। ब्राज़ील के अंदर एक मिनिस्ट्री बनी थी, उसकी पहली मंत्री के रूप में इनको नियुक्त करा गया।
जनवरी 2022 में अमेरिका में पहली महिला सिख जज कौन बनी? Who became the first female Sikh जज in US in January 2023? तो भाई ये आपकी ऑब्वियसली चर्चाओं में तो रहेगी, तो ये रही आपकी मनप्रीत मोनिका सिंह। ठीक है, तो पहली सिख महिला जज के रूप में मनप्रीत मोनिका सिंह को यहाँ पर नियुक्त किया गया है। ये आपका सवाल था और इससे ज़्यादा मैं आपको क्या ही बताऊँ इसमें, अच्छा सवाल था मनप्रीत मोनिका सिंह। अगला है जनवरी 2023 में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन द्वारा वायुसेना ब्रिगेडियर जनरल के पद के लिए किसे नामित किया गया है? Who has been nominated by US President Joe Biden for the post of Air Force Brigadier General in January 2023? देखो बड़ा नाम होता है, आपको नाम देखकर मजा आ जाएगा। नाम है इनका राजाचारी। अब आप में से जितने भी लोगों ने ये सोचा होगा ना कि यार ये तो मतलब पता नहीं इंपॉर्टेंट है या नहीं है, अब नाम से ही आप समझ जाओगे, ठीक है, कि ये इंपॉर्टेंट है या नहीं है। तो Raja Chari has been nominated by the US President Air Force Brigadier General के रूप में इनको आपका करा गया है। इतना ही बहुत है आपके यहाँ पर इस वाले सवाल में। अगला है जनवरी 2023 में किसको आर्थिक सहयोग और विकास संगठन यानी कि आ, आपका Economic Cooperation and Development Organisation का नया मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया? Who has been appointed as the new chief economist of the Organization for Economic Cooperation and Development January 2023 के अंदर? तो ये है आपकी क्लेयर लोम्बार्डली, इनको याद रखिएगा। तो यूके से आपकी ये बिलोंग करती हैं और ऐसी बड़ी बड़ी एजेंसीज का अगर किसी को मुखिया बनाया जाता है या फिर चीफ इकोनॉमिस्ट बनाया जाता है तो इम्पोर्टेंट आपका वो सवाल हो जाता है, याद रखोगे। इसके अलावा अगर मैंने जैसे ये OECD की बात करी ना आपसे, इसकी फुल फॉर्म तो मैंने ऑलरेडी आपको पीछे बता दिया है, Organisation for Economic Cooperation and Development. इसके अंदर आप ये याद रख सकते हैं कि कितने मेंबर कंट्रीज़ हैं, तो 38 मेंबर कंट्रीज़ आपको इसके अंदर देखने के लिए मिलेंगे। आपसे ये पूछा जा सकता है कि इसको फाउंड कब करा गया, तो ये 1961 के अंदर इसकी फाउंडेशन करी गई थी। और आपको ये भी याद रखना है कि इंडिया क्या इसका मेंबर है, इंडिया इसका मेंबर नहीं है, तो ये याद रखना है आपको। ये है आपकी आज की इस जनवरी यानी कि जनवरी की अपॉइंटमेंट और रेजिग्नेशन वाली जो हमारी क्लास थी उसका आखिरी सवाल। जनवरी 2023 में चुनाव आयोग द्वारा बिहार के लिए test I mean state icon किसे नियुक्त किया गया? Who was appointed the state icon for Bihar by Election Commission in January 2023? तो इसमें आएंगी आपकी मिथिली ठाकुर। आप सभी ने देखा होगा मिथिली ठाकुर को, तो ये फोक सिंगर हैं, आपने इनके कई सारे गाने सुने होंगे, उम्र में काफ़ी छोटी हैं। मिथिली ठाकुर इनका नाम है, इन्हें यहाँ पर अपॉइंट किया गया था।
तो बस यही थी आपकी आज की क्लास। मैंने आपको जैन के जो important appointments और रेजिग्नेशन थे उनके बारे में बताया। इस सीरीज़ को हम कंटिन्यू करेंगे, Playlist पूरी मैं आपकी क्रिएट कर दूंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगे। वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कर सकते हैं तो ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि रेगुलर नोटिफिकेशन आते रहें। ये घंटी बजा दीजिएगा। बाकी लिंक्स सारे के सारे, चाहे इंस्टाग्राम हो, Telegram हो या और चीज़ें हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स मिल जाएंगे। Thank you, अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर, बाय बाय।